नमस्कार, आज से हम अपने चैनल पर GK CA QUIZ start कर रहे हैं। डेली QUIZ है, तो आज से हम जो QUIZ स्टार्ट कर रहे हैं उसमें इस वीक में पूरा March और April का जो करंट अफेयर्स है वो चलेगा और अगले वीक में फिर रेगुलर इस वीक का कार्य करवाएंगे और फिर वो वीकली चलता रहेगा साइकिल के रूप में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन वन, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 April को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यह दिन संविधान के किस संशोधन को पारित करने के लिए चिन्हित है? The National Panchayati Raj Day was observed annually on April 24th. The day marks the passing of which of the amendment of the Constitution? Option A इकहत्तर, बी बहत्तर, सी चौहत्तर, सेवेंटी फोर और सेवेंटी थर्ड। जी, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट 1993 में 24 April को पास हुआ था और इसीलिए पंचायती राज दिवस इस दिन मनाया जाता है। इस बार जो पंचायती राज दिवस था उसमें पीएम मोदी ने पंचायती राज दिवस पर एक स्वामित्व नाम का नया स्कीम चालू किया है, ई ग्राम स्वराज पोर्टल, और इसी नाम से ई ग्राम स्वराज के नाम से एक ऐप भी जारी की है। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट जो जिससे कि ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था, उसने पंचायती राज को कानूनी दर्जा दे दिया था। इसके बाद में सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ जिससे नगर निगम को जोड़ा गया और इससे ट्वेल्थ अनुसूची जोड़ी थी भारतीय संविधान में। इसके अलावा भारतीय संविधान के अंदर भाग चार में अनुच्छेद आर्टिकल फोर्टी में संविधान में पंचायती राज का जिक्र है। इसके अलावा पार्ट नाइन में, पार्ट नाइन में टू फोर्टी थ्री आर्टिकल में संविधान में जिक्र है। तो क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि पंचायती राज का जिक्र भारतीय संविधान में कहाँ है या कहाँ नहीं है, और फिर चार ऑप्शन बनाए जा सकते हैं, तो इसे आप याद कर लीजिएगा। अपार्ट फ्रॉम that, दो सितंबर, सेकेंड सितंबर 1959 को सबसे पहले राजस्थान असेंबली ने इस अधिनियम को पास किया था और सेकेंड अक्टूबर 1959 को नागौर राजस्थान में सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू ने इसे लागू किया था। दो अक्टूबर डेट इसलिए थी क्योंकि गांधी जी का जन्मदिवस होता है और ये गांधीनियन ऑब्जेक्टिव था, ये गांधी जी का की सोच थी कि अगर स्वायत्त शासन हो जाए तो राजनीति को बेहतर, राजनीति की बेहतर समझ होगी और बेहतर विकास होगा ग्रामीण और क्षेत्रीय स्तर पर। तो स्वायत्त शासन की सोच को लेकर के इसको स्टार्ट किया गया था। दो समितियां बनाई गई थी, एक थी बलवंत राय मेहता समिति और एक अशोक मेहता समिति, जिनके आधार पे इसे त्रिस्तरीय रखा गया, विलेज, ब्लॉक और डिस्ट्रिक्ट। तो ये त्रिस्तरीय पंचायती राज, कम से कम त्रिस्तरीय पंचायती राज सभी राज्यों में होना चाहिए। हालांकि वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु ये ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें चार या पांच लेवल की भी स्तरीय व्यवस्था है, लेकिन कम से कम त्रिस्तरीय होना चाहिए। तो आपको याद रखना है, अशोक मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर त्रिस्तरीय बनाया गया था। दो अक्टूबर को इसे राजस्थान में लागू किया गया था और दो सितंबर को राजस्थान असेंबली वो पहली असेंबली थी जिसने इसे पारित किया था। और ये सभी वो जगह हैं जहाँ पे कि कॉन्स्टिट्यूशन में इसका जिक्र है। चौबीस April को ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है लोगों के अंदर पंचायती राज और स्वायत्त शासन के प्रति जागरूकता को बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं question 2, महामारी रोग अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के नए प्रस्तावित संशोधन के अनुसार स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं पर हमला करने के लिए अधिकतम सजा क्या है? What is the maximum punishment for attacking health worker as per the new proposed amendment to Epidemic Disease Act 1987? Option A सात साल, बी पाँच साल, सी दस साल या डी छह साल। जी, इसका आंसर होगा सेवन इयर्स। तो याद रखना है आपको कि मैक्सिमम सजा अब सेवन इयर्स की है हेल्थ वर्कर्स पे अटैक करने की। यूनियन कैबिनेट इस पे फैसला लेती है। यूनियन कैबिनेट ने इसमें फैसला लिया एक ऑर्डिनेंस ला करके, यानी कि एक अध्यादेश जारी करके, और फिर एपिडेमिक डिजीज एक्ट 1987 में एक चेंज किया कि कम से कम छः महीने और ज़्यादा से ज़्यादा सात साल की सज़ा हो सकती है। आर्टिकल वन टू थ्री के अंदर में प्रोमलगेशन ऑफ ऑर्डिनेंस है जिसका राष्ट्रपति ने इस्तेमाल करके इसको लागू किया है। प्रोमलगेशन ऑफ ऑर्डिनेंस यानी कि अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का। तो जिस वक्त संसद का अधिवेशन नहीं चल रहा होता तब ये अध्यादेश के द्वारा ही कानून लाए जाते हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं, When was the World Malaria Day observed? विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया गया था? ऑप्शन ए 25 April, 22 April, 18 April या डी 21 April. अब देखिए April में बहुत खास दिन होते हैं, इसमें यहाँ पे आंसर होगा 25 April. हालांकि 22 April, 18 April और 21 April अपने आप में महत्वपूर्ण है। इसमें नागरिक सेवा दिवस, ये विश्व धरोहर दिवस और 22 तारीख को अर्थ डे मनाया जाता है। तो देखते हैं इन दिवस के बारे में क्या इंफॉर्मेशन है। विश्व धरोहर दिवस 18 को मनाया जाता है, यूनेस्को द्वारा सेलिब्रेट होता है, क्योंकि विश्व विरासत जो तय की जाती हैं वो यूनेस्को द्वारा तय की जाती हैं। ये सबसे पहले कार्यक्रम चालू हुआ था इजिप्ट से। इजिप्ट में आसवान डैम बनाते समय वहाँ के अबू सिम्बल मंदिर को गिराया जाना था, जिसके लिए सामान्य लोगों ने वहाँ पे गुहार लगाई और उसके बाद यूनेस्को ने brick by brick Abu Simbel मंदिर को वहाँ से शिफ्ट कर दिया और ये पहला वर्ल्ड हेरिटेज साइट था। भारत के अंदर टोटल 38 वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। दुनिया में सबसे ज़्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट इटली के अंदर है। ठीक है जी, 18 तारीख को ये दिवस जागरूकता के लिए मनाया जाता है। इस बार की थीम थी shared culture, shared heritage and shared responsibility, क्योंकि बहुत सारे ऐसे देश हैं जो कि अपने यहाँ की हेरिटेज को ध्यान से नहीं रख सकते, उनके पास इतना पैसा नहीं है या उनके पास इतने साधन नहीं है या उनके अंदर जागरूकता नहीं है। तो इस जागरूकता और इस साधन उपलब्धता के लिए ही यूनेस्को का ये कार्य चलता है और इसे जागरूकता के लिए ही इस दिवस को निर्धारित किया गया है। नागरिक सेवा दिवस 21 April को यानी 21 April को मनाया जाता है। विश्व पृथ्वी दिवस 22 April को मनाया जाता है। तो ये 1970 से स्टार्ट किया गया था इसको मनाना, पहली बार 1970 में इसे मनाया गया था। विश्व मलेरिया दिवस 25 April को मनाया जाता है और यहाँ पे इस बार शून्य मलेरिया मेरे साथ शुरू होता है, zero malaria starts with me, ये थीम थी इस बार। मलेरिया जो के बारे में थोड़ा सा जान लेना जरूरी है कि एनाफ्लीज मच्छर होती है जो कि फीमेल मच्छर है, वो काटती है, मेल मच्छर नहीं काटता आपको। तो उसके अंदर जो प्लाज्मोडियम होता है उस प्लाज्मोडियम से आपको मलेरिया होता है। इस बात की खोज करने वाले व्यक्ति थे रोनाल्ड रॉस, जो कि भारत के ही, भारतीय मूल करके मूल के ही थे। बाद में ये सिकंदराबाद हॉस्पिटल में कार्यरत थे। फिर इन्होंने कुनैन की छाल से इसकी दवाई बनानी चालू की, जो कि आज की डेट में कहलाती है हाइड्रो हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन। ये क्वीन ये जो नाम है, ये क्वीनिन या क्वीन जो भी है, वो नाम कुनैन से ही आया है। और यही दवाई है जिसका कि आज की डेट में कोविड के टाइम पे हम यूज कर रहे हैं दुनिया भर में, और अमेरिका ने एक लार्ज क्वांटिटी में हमसे इसकी डिमांड की है, क्योंकि हम इसके दुनिया के सबसे बड़े प्रोड्यूसर हैं हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विनिन के। तो आगे बढ़ते हैं। ये कुछ ऐसे दिवस हैं जो आपको याद कर लेने चाहिए जो कि April से संबंधित हैं, जैसे कि विश्व आत्म केंद्रित दिवस। ये आत्म केंद्रित की जगह यहाँ पे स्वालीन भी हो सकता है, तो याद रखिएगा ऑटिज्म को वो भी बोलते हैं।
राष्ट्रीय समुद्री नेशनल मैरीटाइम डे, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण है, हेल्थ डे। तो डब्ल्यू एच ओ ने 7 April को ये दिवस मनाया जाता है। 1948 में जिनीवा में 7 April के दिन डब्ल्यू एच ओ का गठन हुआ था, इसलिए इसे मनाया जाता है। सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ, इस बार नर्सेज और मिडवाइफ का जो रोल है कोविड की सिचुएशन में, जो कोरोना सिचुएशन हमारे यहाँ लॉकडाउन की क्रिएट हुई है, उसमें जो नर्सेज का और मिडवाइफ्स का जो रोल है उसके चलते इस जागरूकता को बढ़ाने के लिए इस दिवस को ऐसे सेलिब्रेट किया जा रहा है। और ये निर्धारित किया गया है कि जो 2020 का ईयर है उसे इंटरनेशनल ईयर ऑफ नर्सिंग के रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिएगा। ये सोच लीजिए कि पेपर में ये क्वेश्चन आएगा ही। विश्व हीमोफीलिया डे, यानी कि हीमोफीलिया एक बीमारी होती है और उसकी जागरूकता के लिए इस दिन को निर्धारित किया जाता है। 26 मार्च को अर्थ आवर का आयोजन किया गया डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा। तो वर्ल्ड बुक डे यूनेस्को द्वारा 23 April को वर्ल्ड बुक डे मनाया जाता है। तो ये डेज हैं जिन्हें आप याद कर सकते हैं। बाकी जो इससे पिछली स्लाइड पे थे वो बहुत महत्वपूर्ण है, ये भी महत्वपूर्ण है। तो आगे बढ़ते हैं। Question 4, green climate fund द्वारा स्थापित किया गया green climate fund has been established by the option A विश्व बैंक, बी जैविक विविधता संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, सी जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन और डी बॉन कन्वेंशन। जी, इसका आंसर होगा जलवायु परिवर्तन पर, इसे कहते हैं, इसका शॉर्ट फॉर्म में याद रखते हैं U N F C C C. तो आप इसे याद रखिएगा। इसके बारे में कुछ चीजें बता देता हूं मैं आपको, क्योंकि ग्रीन क्लाइमेट फंड बहुत महत्वपूर्ण है, इस पे क्वेश्चन आता है। तो ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेडिकेटेड फंड है जो इसी पर्पस के लिए काम करता है। ग्रीन हाउस एमिशन याद रखेंगे आप, ग्रीन हाउस गैसेस जो होती हैं वो उनसे जो होने वाला जो भूमंडलीय तापन है उसके, उसको रोकने के लिए, उस पर कंट्रोल करने के लिए काम करता है। तो क्लाइमेट चेंज से जुड़ा हुआ है, यानी जलवायु परिवर्तन से जुड़ा हुआ कार्य है इसका। इसको गवर्न करती है 24 मेंबर की बोर्ड मीटिंग और इसमें जो अलग-अलग देशों के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं जो कि कोप कहलाते हैं, conference of parties of convention. तो याद रखिएगा ये जो 24 बोर्ड मेंबर हैं ये जिन देशों के होते हैं उनकी जो बैठक होती है उसे कोप कहते हैं। तो इसको यूएन, यूएन एफ सी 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 के द्वारा क्रिएट किया गया था। Very important. Fund aims to support a paradigm shift in global response to climate change. तो क्लाइमेट चेंज में जो ग्लोबल रिस्पांस है, जो एक वैश्विक प्रतिक्रिया है जलवायु परिवर्तन के प्रति, उसके लिए ये फंड पूरा काम करता है। It was set up by United Nation N F C C तो UNFCCC द्वारा 2010 में इसे बनाया गया था। तो ये सारी इंफॉर्मेशन ऐसी है जो आपको याद कर लेनी चाहिए क्योंकि ये पेपर के उद्देश्य से बहुत महत्वपूर्ण है। तो नेक्स्ट देखते हैं और ये लास्ट क्वेश्चन है, न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Consider the following statement regarding new development bank. Option one, new development bank BRICS राज्यों द्वारा स्थापित एक बहुपक्षीय विकास बैंक है। टू, भारत में राज्य सरकारें एनडीबी से ऋण सहायता ले सकती हैं। और थ्री, भारत एनडीबी का दूसरा सबसे बड़ा शेयर धारक है। ऑप्शन देखते हैं कि कौन से सही है। One only, one and three, one and two और वन टू थ्री। एनडीबी से क्वेश्चन पक्का बनता है तो इसका आंसर होगा डी, यानी कि वन टू थ्री। ये तीनों ही जो लाइनें लिखी हैं ये सही हैं, आप इसको याद कर लें। इसके बारे में कुछ और चीजें आपसे शेयर कर लेता हूं। When was NDB established? 15th July 2014 को फोर्टलेजा STATE ऑफ कैरे ब्राजील में। तो आपको केवल याद रखना है 2014 में ब्राजील में एस्टैब्लिश हुआ था एनडीबी। अब the bank is headquarter in Shanghai, ये शंघाई में है। तो अभी ये न्यूज में क्यों है, अभी भी वो भी बताऊंगा आपको। तो पहले प्रेसिडेंट कौन थे एनडीबी के? वो थे केवी कामत। तो who has been appointed first president of BRICS bank? BRICS bank के नाम से भी जाना जाता है एनडीबी को, न्यू डेवलपमेंट बैंक को ब्रिक्स बैंक के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि इसके जो सदस्य हैं वो हैं ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, जो ब्रिक्स कंट्रीज है वो हैं। इसमें जो सबसे बड़ा जो पार्टनर है वो है चाइना और हम हैं इसमें सेकंड नंबर पे। States like Madhya Pradesh, Bihar, Rajasthan, Maharashtra, Assam are receiving funding from the bank और इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि हाल ही में एनडीबी से हमारे राज्य सरकारें बहुत सारा पैसा ले रही हैं, तो ये करंट अफेयर का मुद्दा बन जाता है, तो आपको इसको याद कर लेना चाहिए। तो ये वो इंफॉर्मेशन थी करंट अफेयर से संबंधित जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। ऐसे ही कोई पांच इंफॉर्मेशन यानी कि पांच क्वेश्चन को लेकर के हम कल आएंगे और कुछ अन्य इंफॉर्मेशंस होंगी जिनको कि आपसे शेयर करेंगे जो कि मार्च से April तक की हैं। तो आशा करता हूं कि आपको मजा आया होगा। कमेंट बॉक्स में बताएं कि ये सेशन कैसा रहा और इसमें क्या सुधार किए जा सकते हैं, क्योंकि अभी शुरुआती दौर में हो सकता है कि कुछ ऐसी चीजें हैं जिनको कि सुधार की जरूरत पड़े। अपना फीडबैक जरूर देंगे। Thank you.